दोस्तों, इस वीडियो हम बात करेंगे गाला कॉइन के प्राइस मूवमेंट के बारे में, अपडेटेड लेवल्स के बारे में। करंटली इसकी प्राइस में एक अच्छा ब्रेकआउट, एक अच्छा क्विक पंप देखने को मिला है। 0.0175 वाले एरिया से इसने 0.0252 वाला एरिया ट्राई किया, एक अच्छा क्विक पंप देखने को मिला। और आपने अगर प्रीवियस हमारा वीडियो देखा होगा तो आपने इस कॉइन को बाय किया होगा और एग्जैक्टली आपको एक अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल रहा होगा। जो सेल टारगेट बताए थे वो भी इसने अचीव किए हैं। उन टारगेट्स के बारे में, एंट्री लेवल्स के बारे में बात करेंगे कि क्या हमने टारगेट आपको बताए थे और अभी आपने अगर होल्ड किया हुआ है तो कौन से एरिया से यहाँ पर सेल आउट करना है। As a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप किन एरियाज पर नजरें बनाए रख सकते हैं, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। करंटली coin zero point zero two three four पर ट्रेड कर रहा है। ये 15 मिनट का चार्ट ओपन है और लगातार इसकी प्राइस में अभी करेंटली अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है। 4 आवर का चार्ट ओपन करें तो इसने अभी रिसेंटली 0.0154 वाला लो बनाया था। डेली का चार्ट ओपन है ये। एफ टी एक्स कोलिप्स के टाइम पे डंप देखने को मिला, प्राइस 0.023 तक आ गई थी, स्टेबिलिटी थी। यहाँ पर अगर देखें तो 237 पे स्टेबिलिटी थी, फिर बड़ा डंप देखने को मिला और अभी रिसेंटली इसने 154 वाला लो बनाया था। हमने जो आपको प्रीवियस वीडियो शेयर किया था उसमें हमने दो लेवल पर आपको एंट्री शेयर की थी और उस वीडियो का मैं लिंक, अ, कमेंट में पिन कर दूंगा ताकि आपको पता चले कि किस टाइप से हम आपको रेगुलर गाइड कर रहे हैं। पिछले शायद 10 दिन पहले हमने वीडियो शेयर किया था। 0.0185 और 0.0175 दो पार्ट में आपको एंट्री लेनी थी और अगर देखें तो ऑलमोस्ट तो उससे थोड़ा सा ही नीचे गई थी प्राइस और ये फ्लक्चुएशन चलती है कि थोड़ा बहुत प्राइस में फ्लक्चुएशन होता है, वहाँ से अगर देखें तो रिकवरी देखने को मिले। टारगेट की अगर बात करें तो एज अ ट्रेडर जिन लोगों ने ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से एंट्री ली थी उनके लिए टारगेट बताए थे 0.0225 और 0.024, यानी कि आपको 20 से 30% का क्विक प्रॉफिट अर्न करके और एग्जिट होना है। दोनों टारगेट हम यहाँ पर अगर देखें तो अभी रिसेंटली इसने 252 वाला एरिया ट्राई किया, हमारे दोनों टारगेट अचीव हुए और आपने सेल आउट किया होगा, नहीं किया है अभी आप अगर आप वीडियो वॉच कर रहे हैं तो जिन लोगों ने ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से एंट्री ली है वो अभी एक पार्ट सेल आउट कर दे अपना 60% और 40% के लिए। 40% वाला भी एरिया इसने ऑलमोस्ट अचीव किया है, अभी भी ऑलमोस्ट उसी एरिया पर ट्रेड कर रहा। नहीं तो 24 से ऊपर जैसे जाता है तो बाकी 40% को सेल आउट करें। क्या करना है, 60% पार्ट तो अभी करंट प्राइस पर यानी कि 0.0236 के राउंड में सेल आउट करना है और जो बाकी 40% पार्ट है जैसे ही अभी ये जो रेड कैंडल एक रेड कैंडल खत्म होगी वापस इसमें फ्लक्चुएशन देखने को मिलेगी, मूवमेंट देखने को मिलेगा, ये 2627 को भी ट्राई कर सकता है। आपको क्या करना है, 24 से जैसे ही ऊपर जाता है आपको सेल आउट करना है। क्यों? क्योंकि ज़्यादा लालच नहीं करना है, जो हमने टारगेट सेट किए हैं वही टारगेट आपको अचीव करना है और उन पर सेल आउट करना है। हाँ, शॉर्ट टर्म में टारगेट मैंने ऊपर के बताए थे, शॉर्ट टर्म के लिए आपके 0.026 वाला टारगेट रहेगा जहाँ तक आपको जो प्रॉफिट परसेंटेज है वो बढ़ जाएगा। और अभी भी अगर आप देखें तो 18.5 से 24 तक, 23 तक आपको एक अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल रहा होगा। दूसरा, अगर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस एरिया की बात करें तो इसको डेली के अंदर अभी करेंटली 0.020 वाला सपोर्ट एरिया है, जिसके ऊपर ऑलमोस्ट हमारी डेली क्लोजिंग अभी 530 पर डेली क्लोजिंग होगी और डेली क्लोजिंग 20 से ऊपर ही देखने को मिलेगी। रेजिस्टेंस एरिया की अगर बात करें तो 23 इसको एक नॉर्मली रेजिस्टेंस एरिया है, जहां से नॉर्मली इसको रिजेक्शन देखने को मिल सकता है और अभी भी उससे नीचे ही ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। दूसरा, लॉन्ग टर्म में जो लोग होल्ड करते हैं, जिनका लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव है, वो भी लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से होल्ड कर सकते हैं। आने वाले दिनों में आपको ये कॉइन अच्छा प्रॉफिट देकर जाएगा। अगर यहाँ से एंड ऑफ 2023 की बात करें तो 0.12 से लेके 1415 तक ये कॉइन ट्रेड करता हुआ दिख जाएगा। इसके अलावा जिन लोगों ने एंट्री नहीं ली थी, वीडियो वॉच नहीं किया था, एंट्री नहीं ली थी, उनको जल्दीबाजी नहीं करनी है। अभी ये हमने तो एंट्री मिस कर दी थी, अब हम क्या करें, यहाँ पर आपको इस लेवल पर एंट्री नहीं लेनी है। हाँ, प्राइस में करेक्शन होगा थोड़ा बहुत, जब नीचे की तरफ प्राइस आएगी तब हम 0.019 या 185 वाले लेवल पर आ जाएगी, कोई बड़ी बात नहीं है। तो तब हम, हम या तो आपको एंट्री शेयर कर देंगे या फिर आप उस एरिया पर एंट्री ले सकते हैं। इसके अलावा रेगुलर अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप देखेंगे कि एक बहुत अच्छे लेवल पर जब किसी कॉइन की, एक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कॉइन की प्राइस रहती है, तब हम आपको अच्छे लेवल पर एंट्री शेयर करते हैं और वो कॉइन्स धीरे धीरे टारगेट्स अचीव करते हैं। बाकी बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.